Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करूंगा सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। आज की इस क्लास में आपके लिए, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर के आया हूं शानदार स्ट्रेटजी कि आप किस प्रकार से आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाई लिखाई करें कि आपके भी बहुत सारे बच्चों की तरह 95 प्लस मार्क्स, 95 मार्क्स Physics में आ सके। और पूरे साल भर जब एक टीचर पढ़ाता है तो उसके दिमाग में यही होता है कि बच्चों का रिजल्ट कैसे भी करके बहुत अच्छा आना चाहिए। और जब बच्चे रिजल्ट डे पर अपना रिजल्ट आपके साथ शेयर करते हैं, आपको क्रेडिट देते हैं कि सर आपके ही कारण मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। एक टीचर पैसे के अलावा ये जो क्रेडिट, ये सम्मान है वो भी कमाता है। ये सबसे ज्यादा खुशी की बात है मेरे लिए। तो मैं आपको अभी कुछ, अ, मार्क्स शेयर करने वाला हूं बच्चों के, तो आपको लगेगा कि भाई Physics का इतना टफ पेपर आया था, फिर भी इन बच्चों ने इतना अच्छा स्कोर किया, तो हम भी स्कोर कर सकते हैं। और ट्रस्ट मी, मैं आपको बताऊंगा कि इससे पहले अभी मेरी ऑनलाइन क्लास चल रही थी, उसके जस्ट बाद मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो इससे जब तक मैं, अ, ये स्लाइड्स को मैंने रेडी किया तब तक बच्चों के बहुत सारे मैसेजेस आ सु-, आ चुके थे, जिनको अभी मैंने इंस्टा पर चेक किया है, लेकिन मैं सबको ओपन करके नहीं देख पाया। तो विश्वास कर रही है मेरा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, इन बच्चों के अलावा भी जिनके बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, जो मैं धीरे-धीरे कम्युनिटी पे अभी शेयर करता जाऊंगा। तो आप ये देखिए कि भाई, आ, एक बच्चा है मोहम्मद र-, अफीफ, इसके 95 मार्क्स आए हैं Physics में। इसी प्रकार से राहुल के भी 95 मार्क्स आए हैं Physics के अंदर। आ, कृष्णा के 95 मार्क्स आए हैं, Physics और केमिस्ट्री दोनों में आए हैं। इसके अलावा आप ये देखें शुभम अग्रवाल के 94 मार्क्स आए हैं। शुभम के भी मैसेजेस काफी मेरे पास पड़े हुए हैं। ठीक, आयुष के 94 मार्क्स आए हुए हैं। आ, ये बच्चा है, इसका जस्ट अभी मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है, आ, पौने दस बजे के टाइम पे, इसके 92 मार्क्स आए हैं Physics में। इस बच्चे के 91 मार्क्स आए हुए हैं, 90 मार्क्स आए हुए हैं धीरज के, 95 मार्क्स आए हुए हैं इस बच्चे के। तो देखिए बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके 95 मार्क्स आए हुए हैं। और मैं जिन मैसेजेस, अभी काफी सारे मैसेजेस मेरे पास हैं रिजल्ट के साथ, जिनको मैं चेक करूंगा, तो मैं, मुझे पूरी उम्मीद है 95 प्लस मार्क्स भी उसमें जरूर मिलने वाले हैं। तो आप ये देखिए कि इन बच्चों का, इन बच्चों ने किस प्रकार से मेहनत की है कि इनके 95 मार्क्स आए, है ना, और 95 प्लस मार्क्स जिन बच्चों के आ रहे हैं वो किस प्रकार से मेहनत करते हैं, वो सारी चीजें मैं आपको अभी इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप चाहते हो कि आपके भी बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएं तो आपको कुछ छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखना है। पूरे साल भर जो बच्चे टीचर को फॉलो करते हैं, जो बच्चे टीचर की बात मानते हैं, वो बच्चे मेहनत के साथ-साथ बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाते हैं लाइफ में। तो आपको कुछ छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखना है। पहली चीज, आप एक चीज अपने दिमाग में बैठा के रख लो कि कुछ भी हो जाए यार, कुछ भी हो जाए, टाइम पास नहीं करना। अगर आपको लग रहा है कि दिन बीत रहे हैं तो दिनों को ऐसे बीतने मत दो, आज से पढ़ना स्टार्ट करो। स्टार्ट स्टडी फ्रॉम टुडे। पहली चीज तो ये समझ लो कि भाई जिन बच्चों के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, देखो कुछ बच्चों के इतने अच्छे मार्क्स नहीं भी आ पाते, है ना, क्योंकि पेपर तो टफ आया था। ऐसा नहीं है कि मार्क्स कम आए हैं तो बच्चे बेकार हो गए, लेकिन आपको क्योंकि अच्छे मार्क्स चाहिए तो अच्छे बच-, जिन बच्चों के अच्छे मार्क्स आए हैं उनके मार्क्स तो बताने ही पड़ेंगे ना, है ना। तो इसीलिए मैंने बस उन बच्चों के मार्क्स रखे हैं जिनके अच्छे अच्छे मार्क्स आए हैं, है ना, क्योंकि आप समझते हैं कि सब बच्चों के तो 95 नहीं आ सकते, है ना। लेकिन पॉइंट हमारा अभी यहां पर यह है कि जिनके 95 मार्क्स आए हैं उनसे हम क्या सीख सकते हैं। तो पहली चीज आप ये याद रख लो कि जिन बच्चों के बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, जो बच्चे टॉप कर रहे हैं, वो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कभी भी नींद खुली और कभी भी पढ़ना स्टार्ट कर दिया या स्टार्टिंग का टाइम बीत जाने दो। आपने पूरी इलेवेंथ यही तो सोचते सोचते बिताई होगी कि कैसे भी करके इलेवेंथ निकल जाए, ट्वेल्थ से बढ़िया पढ़ाई करूंगा। आप कब करोगे? तो आज से ही आप पढ़ना लिखना स्टार्ट करें, है ना। आज से ही आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे अगर आप आज से पढ़ेंगे, खूब मेहनत करो स्टार्टिंग से, तो आपका रिजल्ट भी बहुत अच्छा होगा। इसके साथ साथ आपको एक चीज याद रखनी है कि जितना हो सके ना, जितना हो सके उतना रिविजन करना है। क्योंकि क्या होता है कि स्टार्टिंग में हम, अ, रिवीजन नहीं करते हैं, या क्योंकि कई देखो क्या होता है कि अगर आप स्टार्टिंग में रिवीजन नहीं करोगे तो स्टार्टिंग चैप्टर आप कच्चे रह जाएंगे, और स्टार्टिंग के चैप्टर ही सबसे ज्यादा जरूरी होते हैं ना। तो जितना आप नया पढ़ रहे हो उतना पुराना भी रिवीजन करो, क्योंकि पुराना रिवीजन करोगे तो जो कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में बैठ जाएंगे, और एक बार बैठ गए तो अपन उसमें दिमाग लगाते रहेंगे, ठीक है। एक चीज जो मैंने बच्चों के साथ बहुत ज्यादा नोटिस करी हुई, करी है वो ये है कि जैसे ऐप पे भी मैं पढ़ा रहा हूं तो वहां भी बच्चे लगातार मुझसे मैसेज में पूछ रहे हैं, सर ये चैप्टर कब फिनिश होगा, फर्स्ट चैप्टर पूछ, ये चैप्टर कब फिनिश होगा, इसमें ये चैप्टर कब फिनिश होगा, सर कितना दिन और लग जाएंगे। आप ये मत सोचो कितने दिन और लग जाएंगे, भाई अगर आधा अधूरा पढ़ाएंगे तो दिक्कत है ना। जितनी ज्यादा आप टीचर आपको पढ़ा रहा है ना उससे उतना ज्यादा ले लो, क्योंकि जब वो चैप्टर एक बार फिनिश हो जाएगा ना उसके बाद उतनी डेप्थ में वो चैप्टर कभी नहीं पढ़ाया जाएगा पूरे साल में। तो आप ये मत सोचो कि सर कितने दिनों में कंप्लीट कराएंगे इस चैप्टर को, आप ये सोचो कि मेरा कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा, क्या मेरा तो कंप्लीट हो रहा है कि नहीं हो रहा। क्योंकि आप भी जानते हो टीचर को भगाने में टाइम नहीं लगता, लेकिन बच्चों का फिनिश होने में टाइम लगता है, क्योंकि टीचर को एक सब्जेक्ट पढ़ाना है, बच्चों को पांच सब्जेक्ट पढ़ना है। इसलिए स्टार्टिंग में टाइम लो, है ना, चैप्टर फिनिश करने में, take time to finish chapter और रिवीजन करते रहो, ठीक है। अच्छे बच्चों की एक और पहचान है, जो टॉपर जो बच्चे हैं जिनके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, उन बच्चों से आप ये पूछिए कि क्या उन्होंने यूनिट टेस्ट दिए थे, क्या उन्होंने जो मिड टर्म होते हैं आपके स्कूल में quarterly exam, half yearly exam, pre board exam ये दिए थे, तो आपको बताएंगे कि हाँ दिए थे, बहुत अच्छी मेहनत के साथ दिए थे। तो अपने जो भी टेस्ट हैं चाहे वो आपकी ऑफलाइन कोचिंग में हो रहे हो, चाहे वो आपकी ऑनलाइन कोचिंग में हो रहे हो, ठीक है, तो आपको टेस्ट जरूर से देना है, है ना। टेक टेस्ट सिंसियरली, ठीक है, तो आपको सिंसियर टेस्ट देना है, सिंसियर टेस्ट देना है, ठीक है, क्योंकि जितने आप टेस्ट दोगे उतना बढ़िया हो जाएगा। इसके साथ साथ कुछ बच्चे क्या होते हैं, खासकर सीबीएसई की मैं बात करूं, कुछ बच्चे क्या होते हैं कि भाई न्यूमेरिकल से भागते हैं। न्यूमेरिकल से तो हर बोर्ड में बच्चे भागते हैं, लेकिन जैसा पेपर आ रहा है, जितना टफ अब पेपर आ रहा है सीबीएसई का, आप न्यूमेरिकल से नहीं भाग सकते। तो न्यूमेरिकल से आपको भागना नहीं है, न्यूमेरिकल से आपको भागना नहीं है। और एक और ज्यादा जरूरी बात यह है कि हर टाइप के न्यूमेरिकल नहीं किए जाते। न्यूमेरिकल में आपको जैसे कभी-कभी क्या होता है कि बच्चों को डर लग रहा है कि इससे भाई साहब बहुत बड़ा न्यूमेरिकल है, अरे भाई साहब उतना बड़ा न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में नहीं आएगा, या एक पर्टिकुलर टाइप जिसमें अपना टाइम दे रहे हो वो न्यूमेरिकल नहीं आएगा। तो आपको सही जगह पे अपना टाइम इन्वेस्ट करना है। वो टॉपिक, वो, अ, जो है मैं कहूंगा पॉइंट जिनसे ज्यादातर क्वेश्चन बनते हैं, है ना, उनको आप बहुत अच्छे से करें। इंपॉर्टेंट टॉपिक पे अपना टाइम बहुत ज्यादा दें, इंपॉर्टेंट टॉपिक पे अपना टाइम बहुत ज्यादा दें, इंपॉर्टेंट टॉपिक के ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस जो है प्रैक्टिस करें, ठीक है। और न्यूमेरिकल में भी अलग-अलग टाइप के न्यूमेरिकल होते हैं, एक होते हैं शॉर्ट न्यूमेरिकल जो सीबीएसई में पूछे, और एक होते हैं बहुत लॉन्ग न्यूमेरिकल, बहुत लॉन्ग न्यूमेरिकल नहीं आते। तो न्यूमेरिकल आपको प्रैक्टिस करना है। प्लस और क्वेश्चन कैसे आते हैं कि न्यूमेरिकल बड़ा नहीं होगा, छोटा होगा, लेकिन कॉन्सेप्ट उसमें डीप होगा। तो न्यूमेरिकल आपको करने हैं और इसके साथ साथ डीप कॉन्सेप्ट करने हैं कि भाई क्वेश्चंस ऐसे प्रैक्टिस हो जाएं कि मजा आ जाए, भाई ऐसे डीप क्वेश्चन, डीप कॉन्सेप्ट आपके हो जाएं कि डीप कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है कि एक टॉपिक है उसमें से एक ही क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से घुमा के पूछा जा रहा है, वो है आपकी डीप कॉन्सेप्ट। तो आपको चाहिए कि आप खूब सारे न्यूमेरिकल करें और इंपॉर्टेंट टॉपिक से ज्यादा से ज्यादा न्यूमेरिकल करें और अपने कॉन्सेप्ट इतने अच्छे रखें आप कि कभी भी कोई भी क्वेश्चन अगर वहां से बनता है तो आप उसको अच्छे से कर पाएं, ठीक है। छठवीं चीज यह है कि जितना हो सकता है आप उतनी प्रैक्टिस करें, जितना हो सकता है उतनी प्रैक्टिस करें। अब सर प्रैक्टिस में क्या करना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करने और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जैसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। अगर हो सकता है, अगर हो सकता है तो नीट जेई के भी पुराने क्वेश्चंस आप लगा लें थोड़े-थोड़े, तो उससे क्या होगा कि आप और मजबूत हो जाओगे, ठीक। तो आपको इस साल क्या-क्या आना है सीबीएसई में, न्यूमेरिकल खूब सारे आने हैं, और न्यूमेरिकल वगैरह कहां से आएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आएंगे, है ना, नए कॉम्पिटेंसी बेस्ड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, असर्शन रीजन आएगा, ठीक, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। तो आपको ये बहुत अच्छे से करने हैं, स्टार्टिंग से इन पे आपको पूरा फोकस करना है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि आपको नोट्स वगैरह फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाए तो टेलीग्राम पे telegram channel पर ज्वाइन कर सकते हैं। telegram channel की लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पूरी क्लास ट्वेल्थ के जो नोट्स होंगे वो आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे, ठीक है। ऐप पर आपको प्रिंटेड नोट्स मिल जाएंगे, डिजिटल, अ, वाले नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। वहां पे भी कोई पैसा आपको पे नहीं करना, तो आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं डिजिटल नोट्स को, ठीक। कंप्यूटराइज टाइपिंग प्रॉपर कैसे आपको लिखना होता है सारी चीजों के साथ, ठीक है। तो आपको ये सारी चीजों पर अच्छे से ध्यान देना है, क्लियर। यूट्यूब पर वन शॉट्स आ रहे हैं और भी पीवाईक्यूज वगैरह सारी चीजें आएंगी, लेकिन यूट्यूब वाले बच्चों को छोड़ूंगा नहीं, बहुत सारी चीजें आप ये मान के जो आपके लिए जरूरी है वो सब। लेकिन अगर आप ये चाहते हो कि आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस मिल जाए जिसके अंदर मैं आपको ये सारी चीजें पढ़ा रहा हूं, तो इसके लिए हमने लॉन्च किया है आपके लिए विनर्स बैच। इस विनर्स बैच के अंदर आपको वो सब कुछ जो क्लास ट्वेल्थ बोर्ड के लिए जरूरी है वो सब कुछ प्रोवाइड कराया जाएगा, कुछ नहीं छोड़ा जाएगा। ये जो विनर्स बैच है ये आपके 95 प्लस मार्क्स लाने के लिए मोर देन सफिशिएंट है। ये बच्चे जिनके मैंने अभी स्क्रीन शेयर की वो बच्चे मुझसे यूट्यूब से पढ़े थे। अब सोचो कि यहां पर मैं आपको पर्सनली खुद डेली लाइव क्लासेस के फॉर्म में पढ़ा रहा हूंगा। इस विनर्स बैच के अंदर आपको मिलेंगी daily live classes Monday to Friday, जिसको मंडे टू सैटरडे करने वाले हैं, 8 बजे से रात को 9 बजे तक। उसके बाद यही जो लाइव वीडियो है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आपको अवेलेबल हो जाएगी। बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कराए जाएंगे, बहुत सारे case study based question practice कराए जाएंगे, बहुत सारी असर्शन और इतने क्वेश्चंस मैं आपसे गारंटी के साथ देता हूं, का-, इस बात को कहता हूं कि किसी भी ऑफलाइन कोचिंग में अगर आप बोर्ड के लिए कोचिंग ले रहे हैं तो उससे बहुत ज्यादा, 2 गुना ज्यादा क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा। और विश्वास मानिए कि अब की बार Physics में 95 पार का जो स्लोगन है उसको हम पूरा करेंगे और आपके इतने 95 प्लस मार्क्स आने वाले हैं। कंडीशन ये है, आप इस बैच के अंदर Enroll मत होना। अगर आप मेरी बात को अगर आप नहीं मान पाओगे, आप डेली क्लासेस नहीं ले पाओगे, तो फिर क्या होगा, फिर आप कहोगे सर मेरे तो 95 प्लस मार्क्स आ ही नहीं रहे हैं। लेकिन अगर आप ये मन बना चुके हो कि हाँ सर मैं आपकी बात मानूंगा, डेली क्लासेस लूंगा, तो आपके 95 प्लस मार्क्स को कोई नहीं रोक सकता। इस बार Physics में आपके आकर के रहेंगे, ये मेरा आपसे वादा। और Physics आपको पूरी फील भी होगी, मजा भी आएगा, क्वेश्चन भी बनेंगे, क्योंकि हम यहाँ डेली क्लासेस ले रहे हैं, डेली जो है आपको न्यूमेरिकल सॉल्व कराए जा रहे हैं, ठीक है। स्पून फीडिंग आपने सु-, सुना है, स्पून फीडिंग आपको यहां पर इस बैच के अंदर कराई जाएगी। आपकी Physics की टेंशन मेरी Physics की टेंशन होगी। तो अगर आप बहुत छोटी सी प्राइस अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो अभी स्पेशल ऑफर चल रहा है। ऐप की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी, वहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं, बैच को Enroll हो सकते हैं, डेली लाइव क्लासेस लो। बाकी यूट्यूब पर मैं सब कुछ प्रोवाइड कराऊंगा, सब कुछ यूट्यूब पर होता रहेगा। बस ऐप के अंदर एक पर्सनलाइज्ड आपको अटेंशन मिल जाएगी। इसके साथ-साथ ऐप के अंदर आपको डेली लाइव रेगुलर क्लासेस मिल जाती हैं, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा ये जो मैंने अभी आपको बताया आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो आ, आप सभी बच्चे स्टार्टिंग अभी से पढ़ाई लिखाई करें अपने टेस्ट को, चाहे वो कोचिंग पर हो, चाहे वो आपकी ऑफलाइन कोचिंग ऑनलाइन कोचिंग पर हो, सिंसियरली दें, आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, क्योंकि ये भी बच्चे ही हैं जिनके अच्छे मार्क्स आए हैं। Thank you guys, उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी।